इस बम्पर जीत के पीछे हमारे कार्यकर्ताओं की अथक मेहनत, हमारे प्रदेश के अध्यक्ष आदरणीय मदन जी दिलावर, सॉरी मदन जी राठौड़ और यशस्वी मुख्यमंत्री भजनलाल जी का जन जन तक पहुंचना, बजट घोषणाएं, बजट घोषणाओं की क्रियान्विति, बेरोजगार नौजवान भाइयों को रोजगार और रोजगार दिलाने का संकल्प, किसानों के लिए अनेक तरह की योजनाएं, किसान सम्मान निधि, एमएसपी को बढ़ाना और साथ ही साथ सड़क तंत्र में अभूतपूर्व कार्य करना, चिकित्सा विभाग में भर्ती और उनकी पोस्टिंग, ऐसे अनेक आधारभूत कार्य जो राजस्थान के विकास में जिस पर जनता ने अपनी मोहर लगाई है। जनता को ये विश्वास हो गया है कि राजस्थान की भजनलाल पहली सरकार है जो कहती है वो करती है और जो करती है वो ही कहती है, और इसी विश्वास को आधार बना करके जनता ने हम पर विश्वास किया है। हमारी जिम्मेवारी बड़ी है और जो विकास के कार्य चल रहे हैं उसको दुगनी और तिगुनी गति से और करेंगे। आपके संज्ञान में ये लाना भी चाहता हूँ कि हमारी दौसा की सीट बहुत कम वोटों से गई है और चौरासी की सीट पर हम गंभीरता से विचार करेंगे। भविष्य में इन दोनों सीटों को भी हम जीतेंगे। आपका भी आभार व्यक्त करता हूं कि आपने सकारात्मक हमारी बातों को जनता के बीच में रखा। जनता जनार्दन का भी बहुत बहुत आभार है। विशेष रूप से हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री भजनलाल जी और हमारे प्रदेश के अध्यक्ष आदरणीय मदन जी दिलावर और उनकी जोड़ी का भी आभार है कि जिन्होंने बहुत बारीकी से मैनेजमेंट कर जनता का विश्वास जीता और जनता ने हमारा समर्थन किया। हम जिम्मेवारी से अधिक कार्य करेंगे। धन्यवाद।
गोविंद डोटासरा कह रहे हैं कि सरकारी तंत्र, क्योंकि सरकार थी उसका दुरुपयोग किया और उस जमकर जो पोलिंग है उसको लेकर उन्होंने कहा कि उसको प्रभावित किया, कई आरोप लगाए।
आ, गोविंद जी का इसके सिवा और कहने के पास उनके पास है भी नहीं। अगर सरकारी तंत्र का दुरुपयोग ही हुआ होता तो दौसा और चौरासी भी हमारे पास ही होती। अगर इस सरकारी तंत्र का दुरुपयोग होता तो झारखंड भी हमारे पास ही होती। अगर इस सरकारी तंत्र का दुरुपयोग हुआ होता तो वायनाड की सीट भी हमारे पास ही होती। लेकिन वायनाड के बारे में एक बार बोल के देखो, झारखंड के बारे में भी एक बार बोल के देखो, और जहाँ तीन विधानसभाओं में कांग्रेस पार्टी की जमानत जब्त हुई है, उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष अपने आत्मलोकन नहीं करके, समीक्षा नहीं कर करके आज भी, आज भी उसी भाषा से बोलते हैं, निम्न स्तर की भाषा से बोलते हैं। इसलिए उनकी बातों को अब गंभीरता से लेने की आवश्यकता नहीं है। धन्यवाद।